हलो फ्रेंग्स वेल्कम टू ओनलाइन स्टडी बाइट्स मैं हूँ प्रतिक्षा टीजी टी सामाजिक विज्ञान का जो पार्ट है पॉलिटिकल साइंस का प्रीविएस यह का पेपर 2005 का अप्लोड किया जा चुका है पार्ट बन अप्लोड कर दिया था और इस वीडियो में हम पार्ट टू यानि की जो भी कोश्चन बचे हुए हैं पॉलिटिकल साइंस के 2005 के उनको कम्प्रीट करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजेगा आपके लिए इंपॉर्टेंट है अगर आप TGT PGT या कोई भी ऐसे एक्जाम देने जा रहे हैं जिसमें पॉलिटिकल साइंस आता है तो इस तरह के कोश्चन्स आपके आ पहुँच जाए प्रेंट्स अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनेकैडमी लर्निंग एप पर प्लेलिस में जाकर अनेकैडमी लर्निंग एप डाउन्रोड कीजे और वहां सर्च कीजे प्रतीक्षा आचार्य वहां आप देख सकते हैं सभी कोर्सेज और अपडेट पा सक 32 कोशन से स्टार्ट कर रहे हैं ये वीडियो 31 तक के कोशन हमने पार्ट बन में अपलोड कर दिये थे अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है प्लेलिस भी दी हुई है जहाँ पर आपको और भी प्रीवियस यर के कोशन पेपर मि पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया राइट ऑप्शन आपकी स्क्रीम पर है ऑप्शन 273 वाँ भारत में पंचायती राज व्यवस्था 73 वे संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लागू की गई इसके द्वारा संविधान में भाग 9 को जोड़ा गया और 73 वे संशोधन अधिनियम 25-4-1993 से प्रवित्व हुआ तो ये है संविधानिक संशोधन जिसमें पंचायती वेवस्था चालू की गई और जो हुई थी 73 संशोधन के द्वारा नेक्स कुशन है प्लेटो के आदर्ष राज्य में कौन सा वर्ग सामाजिक सनचना का हिस्सा नहीं है आप्शन आपको शो हो रहे हैं तो राइट आप्शन है इसका आप्शन टू प्रशाशक वर्ग नेक्स्ट इस जनवादी लोकतंत की अवधार्णा संबंधित है जनवादी लोकतंत की जो अवधार्णा है वो लोकतंत की माक्सवादी अवधार्णा से संबंधित है नेक्स्ट जॉन लोक के अनुसार व्यक्ति के प्राक्रतिक अधिकार है जॉन लॉक के अनुसार व्यक्ति के प्राक्रितिक अधिकार है जीवन स्वतन्तिता एवं संपति का अधिकार ओप्शन वन नेक्स्ट इस तो यहां पर थोड़ा से व्यक्ति दी हुई है तो इसको भी पढ़ लेते हैं कि कोई भी व्यक्ति आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है कि प्राक्रितिक अधिकारों की धार्णा लॉक के राजनितिक दर्शन का सार है लॉक ने कहा है कि हर व्यक्ति के पास प्राक्रितिक कभी न छोड़े जाने वाले मूलहूत अधिकार होते हैं जिने कोई भी छू नहीं सकता चाहे वहर राज्य हो या समाज या कोई अन्य व्यक्ति लॉक के अनुसार जीवन स्वतन्तिता तथा संपत्ति व्यक्ति के प्रा तक चली यह आपको बताना है तो सही जवाब है option 1 1951 से 1956 तक next question की और बढ़ लेते हैं और उससे पहले जान लेते हैं थोड़ा पंचवर्शी योजना के बारे में ते देश के आर्थिक वा सामाजिक विकास के लिए सरकार ने 1951 में पंचवर्शी योजना बनाई योजना आयोग ने 1951 में पहली पंचवर्शी योजना की रूप रेखा बनाई जो एक अप्रेल 1951 से पांच वर्शों के लिए लागू हुई इस प्रकार भारत की प्रथम पंचवर्शी योजना का कारेकाल 1951 से 56 इसवी था नेक्स्ट है मंडल आयोग गर्थित किया गया सही जवाब है इसका ओप्शन 4 1979 इसवी में मंडल आयोग की न्युकती 1979 इसवी में पिछड़े वर्गों की शिकायतों की जाज़ करने के लिए की गई थी इस आयोग के अध्यक्ष श्री बीपी मंडल थे अगस्त 1980 में मंडल आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को प्रस्तुत की तो बीपी मंडल अध्यक्ष थे इसलिए इसको मंडल आयोग भी कहा जाता है और ये 1979 में बनाई गई थी संग लोग सेवा आयोग के सदस्यों की न्युक्ति की जाती है किसके द्वारा की जाती है संग लोग सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या और उनकी सेवा की शर्ते हैं संग या संयुक्त आयोकी दशा में रास्टरपती द्वारा और राज आयोकी दशा में राज के राजपाल द्वारा अधारित की जाती है नेक्स्ट है योजना आयोक का अध्यक्ष कौन होता है राइट आप्शन है योजना आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो होता है प्रधान मंत्री आप्शन वन योजना आयोग भारते सम्मिदान में कोई रुलेक नहीं है और इसका गठन परामश दात्री वा विशेशक की संस्था की रूप में सरकार के एक प्रलेक द्वारा मार्च 1950 को हुआ प्रधान मंत्री योजना आयोग के अध्यक्ष होते है नेक्स गुट निर्पेक्ष आंदोल विश्व शांथि का बहत्तप आंदोलन है जिसे वर्तमाल समय में तीसरी दुनिया के नाम से जाना जाता है और गुट निर्पेक्षन आंदोलन के जनक नहरू नासिर वा टीटो थे तो यहां पर नहरू का नाम है नासिर का नाम है इसलिए मार्शल टीटो आंसर दिया गया है अगर यहां नासिर का होता तो नासिर आंसर होता और नहरू जी होते तो नहरू जी का नाम होता राइट ऑप्शन के तौर पर तो यहां अंसर है मार्श नेक्स कोशन क्यों बढ़ते हैं भारत के प्रथम उपु प्रधानमंत्री थे तो उपु प्रधानमंत्री थे डॉक्टर सर्दार सुरी बल्लब भाई सर्दार पटेल ऑप्शन 3 और प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नहरू और राश्ट्रपती थे पहले डॉक्टर राजी न प्रसाथ नेक्स कोशन है राज जी के नीती निर्देशक तक्त्यू का एक ऐसा चेक है जिसका बुक्तान बैंक की इच्छा पर है यह कोशन इंपोर्टन्ट है कई बार एक्जाम में पूछा गया है और टीजी टी में भी पूछा गया है तो इसे मैं कोशन को दूसरी तीसरी बार तो देखी रही हूँ राज जी के नीती निर्देशक तक तो एक ऐसा चेक है जिसका बुक्तान बैंक की इच्छा पर है यह कथन किसका है केटी शाहा का केटी शाहा का है ऑप्शन वन इसका सही आंसर है और नेक्स कोशन है संसत के किसी सदन की बैठक के लिए न्यूंत संसत के किसी सदन की बैठक के लिए न्यूंतम गड़ पूती एक बत्ता दस होनी चाहिए संसत के नेक्स कुशन निमलेखित में से कौन सा सही सुमेलित है कुशन नमबर 44 और राइट ऑप्शन है ऑप्शन वन उदारवाद मिश्रण है लोग आधुनिक राजनीतिक सिधान क प्रमुक समर्थक है राइट ऑप्शन 4 उपर युगत सभी नेक्स्ट इस मनुष्य स्वतन्त पैदा हुआ है किन्तु सर्वत जंजीरों से जखड़ा हुआ है यह कथन किसका है तो यह कथन है रूसों का तो रूसों का कहना है कि बहुतिक सभीता की प्रगती से मनुष्य अधिक अधिक सभी और स्वार्थी होता गया है उसमें उच नीच और मेरे तेरे की भावना उत्पन हो गई है पलतह मनुष्य जीवन जटिल और अशांत बन गया युद्ध और तनाव ने मनुष्य को हिंस स्वतंत्र उत्पन होता है फिर भी वह सर्वत्र जंजीरों में जकडा हुआ है नेक्स कोशन अंतराश्री न्यायाले इस्थित है तो अंतराश्री न्यायाले स्थित है हेग में अंतर राष्ट्र न्यायाले विश्व के राष्ट्रों के पारस्परिक विवादों को निप्टाता है इसमें 15 न्यायाधीश होते हैं इसका मुख्य कार्याले हेग नीदर लेंड में है नेक्स्ट इस संयुक्त राष्ट्र संग की सुरक्षा परिशत में स्थाई सदस्यों की कुल संख्या है तो सही जबाब है ऑप्शन बन पांच सुरक्षा परिशत संयुक्त राष्ट्र संग की कार्यकरणी के रूप में कार्यकरने वाली संख्था है इसके पन्रा सदस्य होते हैं जिनमें पांच सदस्य इस्थाई होते हैं तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि इस्थाई सदस्यों की संख्या पूची गई है जो की पांच है और इस्थाई जो होते हैं वो दस होते हैं तो टोटल तो 15 होते हैं 5 सदस्य इस्थाई होते हैं और 10 इस्थाई होते हैं इस्थाई सदस्य देशों के नाम है बिटेन, फ्रांस, रूस, अमेरिका और चीन तो ये 5 जो हैं वो कभी नहीं बदले जाते हैं और ये जो 10 हैं वो हर धाई वर्ष के बाद इनको चेंज कर दिया जाता है तो पांच सथाइस सदस से देश हैं बिटेन फ्रांस रूस अमेरिका और चीन तो आप यू एनो यानि की सज्ट रासुसंग जिसको यूनाइटेड नेशन औरगिनाइजेशन बोला जाता है इसके बारे में आपको सारी जानकारी ले लेनी है इसका जो मुख्याले है वो न्य यूश्ट में है यहां पर जो भाषण दिया था तो हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति वो थे अटल बिहारी वाजपई की तो इसके बारे में आप सभी जानकारी जरूर ले ले लें अगर नहीं है तो मैं वीडियो अप्लोड कर दूंगी अगर आप लो कमे जाने के बारे में कर लेनी है तो एक दो वोशन जरूर आते हैं नेक्स पोशन है भारते सम्विधान के किस अनुच्छेत का सम्मन्द विद्ध विध्यक से है राइट ऑप्शन 3109 नेक्स इस लोगतांतिक विकेंदी करण से साथ पर्य है सही जवाब है वन पंचायत राज की स्थापना से है जिसका उल्लेक सम्मिधान में अनुच्छेत चालिस के रूप में किया गया है तथा जिसे 73 सम्मिधान संशोधन द्वारा 1913 में लागू किया गया नेक्स्ट है सामुदाइक विकास सारेक्रम का आरंब किया गया था तो सही जवाब है ऑप्शन 2 सन 1952 इस जसे जवाब है 3. राज्य का कोई धर्म नहीं होता ओर धर्म निर्पेक्षत से तातपर यह है कि राज्य सभी मतों का समान रूप से रक्षा करेगा और स्वयम किसी भी मत को राज्य के धर्म के रूप में नहीं मानेका नेक्स्ट है, राश्च्र पार्टी की श्रेर्णी प्राप्त करने के लिए किसी भारत राश्नीतिक पार्टी को कम से कम कितने राज्चों से मतों के आधार पर मानिता प्राप्त करना अवश्यक है राइट उप्शन 4 साही जवाब है, साथवी अनुसीची तुकेंदे राज्य के भी शक्तियों का वितरण सम्विधान की साथवी अनुसूची में दिया गया है इस से भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया था संग सूची 99 मद्, जाजी सूची 61 मद् तका समवर्ती सूची 22 मदों का विवरण मिलता है नेक्स्ट है भारत में सरवोचे न्याया लेके न्यायधीशों की कुल संख्या कितनी निश्यत की गई है सही जवाब है option 26 और 25 से अन्य न्यायधीशों की मिलकर बनेगा next नेक्स है भारती संविधान के किस अनुच्छेत में संविधान संशोधन प्रक्रिया उलेकित है तहीं जवाब है इसका option 2, 368 तो भारतिय संविधान के अनुच्छे 368 में संविधार संशोधन प्रक्रिया का उलेख मिलता है जिसके अनुसार संविधान के सभी संशोधनों के लिए संग की संसर में विधेयक विशेश पहुमा से पारिप किया जाएगा निमलिखित युगमें से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है तो ये है भारत संघात्मक और ऑस्टेलिया संघात्मक, अमेरिका संघात्मक, ब्रिटेन संघात्मक तो यहां पर ब्रिटेन सुमेलित नहीं है क्योंकि भारत, आस्टेलिया और अमेरिका में संगात्मक शाषन व्यवस्था है जबकि ब्रिटेन में एकात्मक शाषन व्यवस्था नेक्स्ट है संविधान समिक्षा हेतू बनाई गई नवीन तंग अब तक की अंतिम समिती के अध्यक्ष कौन थे राइट ऑप्षन टू है जस्टिस वैंकट चल लईया उच्चितम न्याले के मुख्य न्याधीश एमेन वैंकट चल लईया की अध्यक्ष का में 11 सदस्य समिधान की समिक्षा आयोग का गठन 22 परवरी 2000 को किया गया लक्षुदीब की राथानी का नाम तो राइट ऑप्षन वन इता नगर और अभी आपके जो पॉलिटी में करंट को कोशन आ रहे हैं उच्चतम न्याले बना है तेलागना और आन्र प्रदेश में उससे सम्मंदित कोशन आ सकते हैं के कौन से वहां के न्याधीश सुने कोशन जरूर पूछे जा सकते हैं नेक्स कोशन है लोगपाल विद्यक बिल अपने देश में पारत हुआ था सही जवाब है सन 1996 इस्वी में नेक्स है प्रजात तांतिक समाजबात की अब्धार्णा को किसने विक्सित किया था सही जवाब है तू राम अनोहर लोहिया नेक् जादिक उप्युत है राइट ऑप्शन टू द्वे दल्य नेक्स्ट इस सैंक्त राष्ट संग का सचवाले स्थित है तो यह भी आपको बताया था तो मैंने कहा है कि सैंक्त राष्ट संग यानि की यू एनों से सम्मलित आप सभी कोशन जरूर देख लें दो तीन कोशन तो इस समय यू एनों के जो सच्चिब हैं महा सच्चिब हैं वो हैं पुर्तगाल के एंटोनियों गुट्रेशे तो यह भी आप ध्यान रखें पूछा जा सकता है वर्दमान महा सच्चिब कौन है तो यहां पर पॉलिटिकल साइंस का पेपर जो है वो कम्प्रीट होता है 2005 अभी क्लिए इतना ही जल से जल और भी पेपर अप्लोड के जाएंगे साथ ही आपके मॉकट पेपर भी अप्लोड के जाएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन पर प्रेस करें बाइबाइबाइब टेकर एंस्टों वोटिए